हालो गईज वेलकम टो माई चैनल और आज हम आपके लिए वीडियो लेके आए हैं रोयल इंट्फिल स्टीलत ब्लैक क्लासिक 350 CC EFI की जिसकी डिलिवरी हमने थोड़े दिन पहले ही ली थी जो भी मेरे कजन ब्रदर का है तो गाइज चलिए शुरू करते हैं वीडियो रिव्यू करते हैं डिलिवरी लेते हैं अल सारे जो भी है इस वीडियो में मैंने कवर किये हुए हैं तो वीडियो एंट तक देखना अच्छी लगे लाइक करना और कमेंट करके जरूर बताना की कैसी लगी आपको वीडियो तो तो गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं रॉयल इंफिल के शोरू में स्टीलत ब्लैक की डिलिवरी लेने तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो क्या थिलिवरी कृता है जो जो प्लाद कर दो दो एक पांड़ कर दो. अच्रिवा लाइ लाइ बाइब बाइब नाइब एंग है झाल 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 यह इंडिकेटर्स आप देख सकते है और रेड कलर की टेपिंग बिद रॉयल इन्फिल्ड यह इंजन है इसका ब्लैक और यह बैटरी कवर है यह बॉक्स है बाकि यह पीछे लाइनिंग है टायर में अलोई वील में रेड जो की काफी सही लग रही है यह सीटिंग कैपैस्ट इसकी और यह है जो आगे का मीटर वगारा होता है यह ओन किया अभी हमने पेट्रॉल का साइन है किल स्विच का साइन है एबियस का साइन है जैसे देख रहे हैं आप यह किल स्विच का साइन है ओफ हो जाएगा ओन हो जाएगा जब भी आप इसको यूज नहीं करेंगे यह मीटर है इसका यह देखिये पार्किंग लाइट ओन है यह ओन है अभी पार्किंग लाइट इसकी फुल लाइट जब यह स्टार्ट होगा तब वहां होगी इसकी जब आप ओन रखोंगे तो पार्किंग लाइट ओन होगे यह देखिए यह लाइट के स्विच बगारा सारे सेल्फ है यह कवर करने थे हैं हम यह केरिंग है जो शोरूम से ही लिया हम अभी हमने और बात करें इंजिन की तो यह देखिए आप इंजिन कैटलिक केंवर्टर है यह जो बीए सिक्स मोडल में हर रॉयल इंफिल्ड की बाइक में आता है किक है इसकी यह सेल्फ स्टार्ट भी है जो की काफी अच्छी वात है यह इसका एक्जोस्ट का डिजाइन और यह इंजिन की लुक देख सकते हैं आप टोटल ब्लैक बिल्कुल ब्लैक जो है स्टीलत ब्लैक बहुत से ही डिजाइन कलर तो गाइस कैसे लगी वीडियो कमेंट करो कैसा लगा स्टीलत ब्लैक कमेंट करो और यह बैक से आप देख सकते हैं झाल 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 झाल